लालू जी परिवारवाद का वो जीता जागता नमूना है। इस देश में जितनी पार्टियां हैं जो इकट्ठे हुए हैं इंडी के, राहुल गांधी से उठाइए वो परिवारवाद हैं। राहुल, सोनिया जी राहुल जी को प्राइम मिनिस्टर, लालू जी अपने बेटे को चीफ मिनिस्टर, मुलायम सिंह यादव अपने बेटे को बना के गए, उद्धव ठाकरे अपने बेटे को, स्टालिन अपने बेटे को, ममता बनर्जी अपने भतीजे को। ये परिवारवाद के लिए राजनीति कर रहे हैं और ऐसा राजनीति इनको न कोई समाज दिखता है। जेल जा रहे थे तो अपने चीफ मिनिस्टर नहीं रहे तो पत्नी को बनाया, अभी बेटे चीफ डिप्टी सीएम बने। जब सरकार से हटे तो एक हाउस का बेटा दूसरे हाउस की पत्नी लीडर हो गई। क्या उनकी पार्टी में कोई आदमी योग्य नहीं था? परिवारवाद लोकतंत्र के लिए घातक है। नरेंद्र मोदी 140 करोड़ लोगों के लिए जीते हैं, 140 करोड़ उनका परिवार है। आज बच्चे, बूढ़े, जवान सभी लोग कह रहे हैं कि मैं नरेंद्र मोदी का परिवार हूं। इसलिए नरेंद्र मोदी देश के लिए जीते हैं। न उनके पास में बैंक अकाउंट में पैसे हैं, न अपनी गाड़ी है, न अपना जमीन है। वो संत आदमी है, झोला लेके आया है, झोला लेके जाएंगे। लेकिन ये पैसे का परिवारवाद के लिए पैसे कमाए, अपने भी जेल गए, बच्चों को भी इस रास्ते पर ठेल दिया।
सर वो कह रहे हैं पीएम मोदी की रैली के लिए कि पीएम मोदी लालू को टारगेट कर रहे हैं अपनी रैली से, ऐसा उनका कहना है।
टारगेट क्या कर रहे हैं? जो सच्चाई है वो कह रहे हैं। परिवारवाद के खिलाफ हम बोल रहे हैं, परिवारवाद का इससे जीता जागता नहीं होगा। अगर समाज के लिए होता तो लालू जी के पार्टी कई बार सत्ते में आए, परिवार से बाहर भी होता। इसलिए देश के लिए घातक है परिवारवाद।